महंचरल माझी दिशरंक नामरे सपत करूँ अचिजे ओ विधीद्वरा प्रतिश्थित थारतर संभिधानपती स्रथा और निष्ठा रखिबी थारतर सार्वभवत्त और खंडता रख्या करीबी ओडिशा राचर मुख्यमंत्री रुपे पर कर्तप्य, स्रथा और सुद्धा अंतर करोरे धिर्बाह करीबी नवीन पटनाय के 25 साल की बाद शाहत को खत्म कर मोहंचर अनमाजी ओडिशा के मुख्यमंत्री बन गया है बुधवार को भुवनेश्वर के जनलता मैदान में शाम पांच बजे उन्हेंने मुख्यमंत्री पत की शपत ली भास्पा ने दूप मुख्यमंत्री भी बनाया है इसमें लगतार छठी बार विधायक बने बलागीर के राज परिवार से तालुक रखने वाले कनक वर्धन सिंग देव हैं तो दूसरी डिप्टी सीएम पहली बार विधायक बनी प्रतिभा परीरा बनाई गई हैं परीरा राज्य भास्पा में महिला मोर्चा के अध्यक्ष रह चुकी 12 जून को मोहंचरन माजी के श्यपत ग्रहन के दवरान, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी, रक्षा मंत्री राजनात सिंग, ग्रिह मंत्री अमित्शा सहीत तमाम दिगजने ताम मौजूद थे लेकिन सवाल है कि भास्पा ने आकर आधिवासी समाज की मोहन माजी को ही क्यों चुना क्या इसके पीछे लोग सभा के चुनावी नतीजे हैं जिसमें भास्पा को 2019 के मुकाबले 26 रेजर्व सीटों पर मात खानी पड़ी है और इसी बेचैनी में भास्पा आधिवासी बहूलता के हिसाब से तीसरे नमबर के राज्जे ओरिसा में आधिवासी समाज की निताक पुख्यमंत्रिपत की कमान सौपी है पहले बात करते हैं नए सीए मोहन चरन माजी की माजी लंबे समय से भास्पा से जुड़े रहे हैं और उत्तरी ओरिसा के एक ओंजर में जो की अनुसुचित जन जाती के लिए सुरक्षित सीट है वहां से चौथी बार गिधायक बने है माजी के नाम पर मुहर लगा कर भास्पा ने 36 गड़ और आजस्थान की तरह ही एक बार फिर से सब को चौका दिया है ओरिसा में आधिवासी समाज की आबादी करीब 23 प्रतिशत है ओरिसा की कुल आबादी 4 करोर है जिसमें आधिवासी समाज की आबादी 1 करोर है जबकि देश की कुल आधिवासी आबादी का 9.20 फिस्ती आबादी ओरिसा में है क्यानि ओरिसा के जड़िये भास्पा ने देश भर की आधिवासी समाज को एक मैसेज दिया है दरसा लोग सबाचुनाव में रक्षित सीटों पर करारी हार के बाद भाजपा में बेचाइनी है साथ ही जिस तरह से 400 पार का नारा देने के बावजूद भाजपा खुद अपने बूते सरकार भी नहीं बना सकी और एंडी एकट बंधन पर निर्भर हो गई है उसने भाजपा को डरा दिया है ऐसे में भाजपा ने जिस तरह 36 गट के बाद ओरिसा में आदिवासी समाज को नित्रित हो दिया है ववंचित समाज के बीच यह संदेश देना चाहती है इसे भाजपा ही डलितों और आदिवासीों को परतिन धित्व दे सकती यही बज़ा है कि भाजपा ने 36 गट में आदिवासी समाज के विश्म देवसाय के बाद ओरिसा में मुहंचर अनमाजी को सत्ता की कमान दे दी अगर इसको परतिन धित्व के लिहास से देखें तो यह आदिवासी बहुरू राज्जियों के लिए एक बड़ा कदम है उकि आदिवासीों की बहुरूता वाले प्रदेश में इसी समाज का मुख्य मंत्री इस समाज के असली भालाई सोच और कर सकता है क्योंकि उनके पुद्य को वही जानता है जैसा कि जार्खंड के मामले में वकालत की जाती है लेकिन बात बस इतनी सी नहीं है बलकि इसके और भी कई फैक्टर है उडिसा के उत्तर में जार्खंड और पश्चिम बंगाल पश्चिम में चतिसगड और दच्छिन में आंध्रप्रदेश र जैसे में भाजपा जैसे में जार्खंड के आदिवासी समाज को संदेश देना चाहती है कि वह उन्हें सत्ता के सीर्स पर बिठाएगा जैसा कि उसने पिछली बार नहीं किया था हलाकि इन सब के बावजूद 36 गड में विश्चनु देवसाय और अब ओडिसा में मोहंचरन माजी के रूप में भाजपा ने उन्हीं नेताओं को मौका दिया है जो भाजपा और संग की विचार धारव से निकलें और उसमें रचबसे हुए हैं मोहंचरन माजी ने 90 के दशक में सरस्वती सीशू मंदिर में सिक्षक के रूप में अपने करियर की सुरुवात की थी सन 1997 में वो सरपंच बने और साल 2000 में भाजपा के टिकट पर केउन जर से पहली बार विधायक बने 24 साल तक नवीन पटनाएक ने जिस तरह ओडिसा में अजे राज किया माजी उसके खिलाफ मुखर रहे इसने उन्हें आदिवासी समाज के साथ साथ भाजपा की भीतर भी लोगप्रिय बना दिया और इन सब के बाद जिस तरह मुख्य मंतरी बनते ही अपने पहले फैसले में उन्हें जगनात पूरी मंदिर के सभी चारोध दरवाजे खोलने और मंदिर के रख रखाओ के लिए 500 करोर का खोश अस्तापित करने का आदेश दिया है वह उन्हें भाजपा के सबसे बड़े धर्म से भी जोडता है अब देखना होगा कि भाजपा ने जिस तरह 36 गठ के बाद अब ओरिशा में आदिवासिस समाज का मुख्य मंतरी दिया है वह भाजपा के जिन्दे को पूरा करने के लावा आदिवासिस समाज का कितना भला करता है विरो रिपोर्ट दली 10 तर दिश्ठा रखिवी भारत रा सार्वभवत्त और खंडता रख्या करीवी अडिशाराच्यर मुख्य मंतरी रुपेर महर कर्तप्य प्रथा और सुध्धा अंतर करा अरे दिर्भाह करीवी